Hey everyone, welcome back to our channel Tricity Property Guru. मैं हूं आपकी होस्ट दोस्त एंकर तरन्नुम। तो I am here with an another video. आज के प्रोजेक्ट का नाम है Exotica Homez, जिसका एंट्री एंड एग्जिट गेट आप मेरे पीछे देख सकते हैं। गाइस, Exotica Homez में आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक three plus one B H K apartment, जिसके साइज़ की बात करूँगी तो 215 गज का ये अपार्टमेंट रहने वाला है, जिसका कारपेट एरिया की बात करेंगे तो डेढ़ सौ स्क्वायर यार्ड का इसका आपका कारपेट एरिया रहने वाला है, जो कि बहुत बड़ा कारपेट एरिया है। अगर हम बात करेंगे, आई डोंट थिंक सो कि किसी और प्रोजेक्ट में आपको इतना बड़ा कारपेट एरिया ऑफर हो रहा होगा। सो, ये इस प्रोजेक्ट की एक ख़ास बात है कि काफ़ी स्पेशियस अपार्टमेंट आपको हैंड ओवर किया जाएगा। सो गाइज, आप देखिए अपार्टमेंट की एंड प्रोजेक्ट की कुछ ग्लिम्स, उसके बाद हम लोकेशन की बात करते हैं। So guys, this is 115 sector of Mohali and ये है आपका खरड़ लांडरा हाईवे, जो कि काफ़ी बिजी हाईवे है। कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है। यहाँ से सीधे चले जाएंगे, पाँच मिनट की ड्राइव पे आपका खरड़ बस स्टैंड आ जाता है। इस साइड चले जाएंगे तो पाँच मिनट की ड्राइव पे आपका सीजीसी लांडरा आ जाता है। एयरपोर्ट यहाँ से आपका आ, सारा ही दस पंद्रह मिनट की ड्राइव पे रहने वाला है। एंड अगर हम बात करें कि कनेक्टिविटी की, कि अगर आपको कहीं जाना हो, कहीं के लिए हेड करना हो तो कितना इजी रहेगा। तो जैसे कि मैंने बात बताई आपको कि पाँच मिनट की ड्राइव पे आपका खरड़ बस स्टैंड आ जाता है, जहाँ से आप हिमाचल के लिए एक्सेस कर सकते हैं, फर्दर पंजाब के लिए जा सकते हैं। इस साइड से आगे जाके आपका दिल्ली हाईवे आ जाता है, आपके पटियाला हाईवे को ही कनेक्ट कर लेता है, एयरपोर्ट चौक को कनेक्ट कर लेता है, तो वहाँ से भी आपको एक अच्छी कनेक्टिविटी मिल जाती है। सो ये थी लोकेशन एंड कनेक्टिविटी की बात। अब आइए चलते हैं अंदर। एंड जैसे आप main entry and exit gate तो देख ही चुके हैं, ये रहेगा आपका main entry and exit gate, पूरा गेटेड टाउनशिप रहेगा ऑफ 7.5 एकर्स। आइए अंदर चलते हैं। सो गाइस, जैसे हम गेट से अंदर एंटर करेंगे, आप पहले तो ये रोड देखिए कितने वाइड रोड रहने वाले हैं। साथ ही साथ रोड के साइड में आप देखिए कितना अच्छे से ग्रीनरी यहाँ पे मेंटेन कर रखा है।
एंड गजीबोज भी बने हुए हैं फॉर द वेटिंग एरियाज. अगर आपको कैब लेने आ रही है या फिर कुछ भी है तो आप यहाँ पे वेट कर सकते हैं। बच्चों की स्कूल बस लेट हो गई है, उनके लिए आप वेट कर रहे हैं, आप यहाँ पे वेट कर सकते हैं। एंड इस साइड आ जाएंगे हमारे अपार्टमेंट्स जो आपके three plus one B H K apartments हैं। प्रोजेक्ट में इसके अलावा जो एम्यूनिटीज़ हैं उसमें आपको एक काफ़ी बड़ा पार्क मिलने वाला है। साथ ही प्रोजेक्ट के अंदर ही एक टेम्पल भी बना हुआ है आपका। उसके अलावा अगर बात करूँ ओपन एयर जिम रहने वाला है, ग्रीन स्पेसेस आ जाएंगे। एंड ये जो आपका प्रोजेक्ट है इसमें आपको डेली नीड की शॉप्स भी मिल रही हैं, जिसमें कि आपका जो डेली नीड का सामान होता है वो सारा आपको अंदर ही प्रोवाइड हो जाएगा, बाहर जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो uh, ये जो आप पोर्शन देख रहे हैं ये आपका ओपन एयर जिम आ जाएगा जो अगेन आपको प्रोजेक्ट के अंदर मिल रहा है। एंड इसके इस साइड आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका basketball court, badminton court etcetera, जहाँ पे आप प्ले कर सकते हैं। स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के लिए भी आपके सेपरेट एरियाज आ जाएंगे। एंड टेम्पल की बात की थी मैंने कि आपको प्रोजेक्ट के अंदर टेम्पल मिल रहा है, तो यहाँ आ जाएगा आपका टेम्पल जो आपके बिल्कुल प्रोजेक्ट के अंदर ही रहेगा, आपको बाहर uh, जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। एंड उसके बाद अब हम देखेंगे हमारा एक बहुत बड़ा सा पार्क जो आपका यहाँ रहने वाला है, जिसके ठीक सामने आप देख सकते हैं क्लब हाउस जो कि बहुत ही ब्यूटीफुली बना हुआ है। आइए चलते हैं अंदर। सो गाइज ये आ जाएगा हमारा पार्क, प्रोजेक्ट के बिल्कुल सेंटर में रहने वाला है। इस साइड आपके ये सारे two B H K and three B H K apartments हैं जो सारे सोल्ड आउट हैं, यहाँ पे इन्वेंट्री नहीं बची हुई है। सो uh, so, अगर पार्क की ही बात करेंगे, यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल रही हैं। सिटिंग के लिए स्पेसेस आ जाएंगे आपकी, ग्रीनरी आप देखिए कितने अच्छे तरीके से मेंटेन की गई है। आपको यहाँ पे बैठने में भी एंड वॉक करने में भी बहुत अच्छा मज़ा आने वाला है। uh, दूसरे अगर मैं बात करूँगी तो uh, जो uh, यहाँ पे प्लांट्स लगा रखे हैं वो भी काफ़ी अच्छे लगा रखे हैं। आपका walking track, jogging track proper बने हुए हैं। uh, इस साइड आप देखेंगे यहाँ पे किड्स प्ले एरिया आ जाएगा, जहाँ पे जब भी आप फ्री हो, आपको पार्क में बैठने का मन है, आपके बच्चे वहाँ पे खेल सकते हैं। एंड ये आ जाएगा काफ़ी लग्जरियस क्लब हाउस जो प्रोजेक्ट के अंदर आपको मिलने वाला है। अ, अभी तो ये क्लब शुरू नहीं हुआ है, बट बहुत जल्दी ये शुरू होने वाला है क्योंकि कंप्लीट हो चुका है। स्पेसिफिकली अगर हम क्लब हाउस की बात करेंगे तो इसमें आपको बहुत सारी अम्यूनिटीज़ मिलने वाली हैं, जैसे कि आपका इंडोर गेम्स आ जाएंगे, आपका जिम्नाजियम आ जाएगा, दो दो पार्टी हॉल्स यहाँ पे रहने वाले हैं, स्विमिंग पूल आपका आ जाएगा। इस साइड आपका स्विमिंग पूल रहने वाला है बिल्कुल आउटर एरिया में। एंड उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो बच्चों के लिए यहाँ पे छोटा सा मूवी रूम भी आ जाएगा जहाँ पे आपके किड्स वगैरह मूवीज़ वॉच कर सकते हैं। सो मल्टीपल अम्यूनिटीज़ आपको यहाँ पे मिलने वाली है इस क्लब हाउस के अंदर, जिनको आप एंजॉय कर सकते हैं जब भी आपके पास टाइम हो। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि डेली नीड्स की शॉप्स भी आपके अंदर रहने वाली हैं, तो वहाँ पे आ जाएंगी हमारी डेली नीड्स की शॉप्स। टोटल आपको फोर्टीन शॉप्स यहाँ पे मिलने वाली हैं, जिसमें आपका सारा सामान मिल जाएगा जो भी आपकी डेली नीड का होता है, बाहर आपको नहीं जाना पड़ेगा। सो गाइज ये थी हमारी बाहर की बातें। अब let's go to our sample apartment and three plus one B H K आपको चेकआउट कराती हूँ, आइए। सो गाइज यहाँ है हमारा अपार्टमेंट।
which is जो three plus one B H K S plus eleven का कंसेप्ट है। और साइज़ की बात करूँगी मैं आपको स्टार्टिंग में भी बता दिया था 215 गज का अपार्टमेंट है जिसका 150 गज सुपर एरिया रहने वाला है। सो, कुछ इस तरीके का मेन डोर आ जाएगा हमारा, जिसमें आप डिजिटल लॉक यहाँ पे देख सकते हैं। सेम ऐसे ही आपको मिलने वाला है जिसको आप कार्ड से, की से, फिंगरप्रिंट से ओपन कर सकते हैं। बिल्कुल सिक्योर्ड अपार्टमेंट आपका ये रहेगा। सो, आइए चलते हैं अंदर। So guys this is our apartment. Entry में ही कुछ इस तरीके का आपका फोयर एरिया आ जाएगा जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। Uh, कुछ इस तरीके का डेकोरेशन आप भी अपने अपार्टमेंट में कर सकते हैं। uh, इसी वॉल पे आप अपना फैमिली पिक्चर्स भी लगा सकते हैं, फैमिली गैलरीज को बना सकते हैं। एंड then यहाँ पे आ जाएगा आपका वीडियो कॉल का फीचर जो आपके मेन डोर पे लगा हुआ है। एंड यहाँ पे टैब रहेगा, तो सिक्योरिटी वाइज ये भी एक अच्छी चीज़ आपको मिल जाती है। यहाँ पे आ जाता है आपका पूजा रूम, एंट्री में ही बिल्कुल जो आप देख सकते हैं। Uh, कुछ इस तरीके का आप भी क्रिएट कर सकते हैं अपना पूजा रूम को। स्पेस काफ़ी अच्छा रहेगा, मल्टीपर्पजली यूज़ कर सकते हैं। स्टोर रूम बनाना है स्टोर रूम बना सकते हैं, पूजा स्पेस बनाना है पूजा स्पेस बना सकते हैं। एंड then यहाँ पे आ जाएगा हमारा ड्राइंग एरिया, जिसका साइज अगर आप देखेंगे काफ़ी ह्यूज साइज का आपको एक डेडिकेटेड ड्राइंग एरिया यहाँ पे मिल रहा है। जिसमें अगर हम सिटिंग की बात करेंगे तो आपका एट टू टेन सिटिंग यहाँ पे आराम से एडजस्ट हो जाएगा। सेंटर में आपका टेबल आ जाएगा। आ, सामने वाली वॉल पे आपका एलईडी पैनल आप बना सकते हैं। यहाँ से आइडियाज भी ले सकते हैं कि काफ़ी बड़ा पीस यहाँ पे इन्होंने रखा हुआ है जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल लग भी रहा है, क्योंकि आ, ये काफ़ी अच्छा लेआउट दे देता है आपकी ड्राइंग एरिया को। आ, इसके साथ भी आपका जो बालकनी है वो कनेक्टेड रहेगा। अभी वो बालकनी साफ नहीं है आपको तो मैं आपको दिखा नहीं सकती, बट एक बार ज़रूर बताना चाहूँगी कि बालकनीज आपको बहुत बड़े साइज़ की मिल रही हैं यहाँ पे। मतलब हाफ टेरेस जितनी बालकनीज आपको इस अपार्टमेंट में मिलने वाली हैं, जिनको आप अपने तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं, फ्लावर्स वगैरह लगा सकते हैं, झूला वगैरह लगा सकते हैं। पीछे की वॉल यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे, ये भी इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से डेकोरेट कर रखी है, जहाँ से आप आइडियाज़ भी ले सकते हैं अपने इस घर के मेन एरिया को डेकोरेट करने के लिए। फॉल सीलिंग ऊपर आपकी एज इट इज़ रहेगी, जो आप देख सकते हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है। ये वाला वॉल भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने डेकोरेट किया हुआ है। आप भी कुछ पेंटिंग्स वगैरह यहाँ पे लगा के इसको डेकोरेट कर सकते हैं। देन यहाँ पे आ जाएगा हमारा किचन एंड इसके ठीक सामने रहेगा हमारा डाइनिंग एरिया। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बना रखा है। सो, किचन में जो कैबिनेट्स हैं आपके वो सारे एज इट इज़ रहेंगे। चिमनी आपको विद द परचेज मिलेगी। ये आ जाएगा आपका सारा कुकिंग काउंटर, जिसमें लोअर कैबिनेट्स की बात करेंगे तो ये सारे आपके विद सॉफ्ट क्लोजर आ जाएंगे। साइज भी काफ़ी अच्छा है कैबिनेट्स का अगर आप देखेंगे तो। अपर कैबिनेट्स का देखेंगे विद हाइड्रोलिक ओपनर रहेंगे।
इस साइड भी देख सकते हैं और लाइटिंग भी काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही है यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे। डुअल सिंक है आपका, जिसमें आपका ये मूविंग फॉल सेट आ जाएगा, जिसको आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। एंड then इस साइड अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो अप्लाइंसेस हैं एंड जो क्रॉकरी यूनिट है वो काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने सेट किया हुआ है। तो आप भी कुछ ऐसा अपने किचन में कर सकते हैं, बिकॉज आपका जो डाइनिंग एरिया है एंड जो किचन है वो कॉम्बिनेशन में आ रहा है आपका। तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आप भी अपने किचन के लिए ऑप्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा पेंट्री सेक्शन आ जाएगा, जहाँ पे आप अपना पेंट्री स्टोर कर सकते हैं। यहाँ से आपकी बालकनी के लिए रास्ता चला जाता है, जो अगेन आपको काफ़ी स्पेशियस बालकनी मिल रही है। एंड आफ्टर दिस यहाँ आ जाएगा हमारा डाइनिंग एरिया, जहाँ पे आप स्पेस देख सकते हैं। सिक्स सीटर यहाँ पे इन्होंने ऐड करके रखा है। अगर आप एक और चेयर ऐड करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं, अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। सो uh, ये थी बाहर की बात है। मैंने आपको ड्राइंग, डाइनिंग, किचन हमारा दिखा दिया है। अब हम चलेंगे रूम्स की तरफ। दो रूम्स आपके यहाँ पे रहने वाले हैं एंड एक रूम आपका वहाँ रहेगा। तो पहले हम फर्स्ट बेडरूम ये वाला चेकआउट करते हैं। सो, यहाँ पे ये रूम आ जाएगा आपका। इस साइड इसका वॉशरूम रहने वाला है। पहले रूम देखते हैं। सो, कुछ इस तरीके का स्पेस आ जाएगा रूम में। पर्टिकुलरली अगर बात करूंगी तो 11 बाय 14 का ये आपका रूम रहने वाला है, जिसमें कबर्ड्स आपके एज इट इज़ रहेंगे। बेड लगाने के बाद भी आप देख सकते हैं हमारे पास कितना स्पेस यहाँ पे बच जाता है कि आपकी बालकनी के लिए आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं। सामने वाली वॉल पे एलईडी पैनल लगा सकते हैं। यहाँ पे आप काफ़ी बड़ी वॉल मिल रही है आपको, जितना मर्जी बड़ा पैनल लगाना चाहें लगा सकते हैं। इस साइड आ जाएंगे हमारे कबर्ड्स, जो again I am saying as it is मिलने वाले हैं आपको। लेआउट काफ़ी अच्छा है इनका। सो, जिस मर्जी तरीके से आप अपना स्टफ एडजस्ट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं ईजिली। सो, ये हमारा फर्स्ट बेडरूम था। इसी के ठीक सामने यहाँ पे आ जाएगा हमारा वॉशरूम। सो, कुछ इस तरीके का वॉशरूम रहेगा जिसमें आपका बेसिन सीट आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंटीस्किड आपका फ्लोरिंग आ जाएगा, फुल वॉल लेंथ पे टाइलिंग है। For the light and ventilation आपका विंडो भी प्रोवाइडेड रहेगा। एग्जॉस्ट के लिए भी प्रॉपर स्पेस आपको यहाँ पे मिलने वाला है। सो, ये था हमारा वॉशरूम। हमारा फर्स्ट रूम कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट रूम्स की तरफ। सो, यहाँ पे आ जाएगा हमारा सेकेंड बेडरूम। सो, कुछ इस तरीके का स्पेस रहने वाला है। अगेन 11 बाई 14 का साइज़ है रूम का। इसमें भी आप देख सकते हैं सेंटर में आपका बेड लगा हुआ है। एक बहुत ही सफिशिएंट जैसा स्पेस आपको पूरे रूम में मिलने वाला है कि आपका बेड है, साइड टेबल्स रख सकते हैं। उसके बाद भी मेरे पास मूव करने के लिए स्पेस है। उस साइड आपके कबर्ड्स आ जाएंगे। यहीं से आपकी बालकनी के लिए रास्ता चला जाता है। ये वॉशरूम आ जाता है हमारा। वॉशरूम का साइज़ भी काफ़ी बड़ा है, काफ़ी बड़ा वॉशरूम रहने वाला है। एंटीस्किड सारी फ्लोरिंग आ जाएगी। फुल वॉल लेंथ पे यहाँ पे आप टाइलिंग देख सकते हैं, मैट फिनिश के साथ टाइलिंग रहेगी।
सो, ये था वॉशरूम। सामने वाली वॉल पे यहाँ पे एलईडी पैनल आप लगा सकते हैं, अपना स्क्रीन एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ पे। एंड uh, अगर कबर्ड्स की बात करेंगे सो, काफ़ी अच्छा साइज़ रहने वाला है कबर्ड्स का, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे। साथ ही में इसमें कबर्ड्स के साथ आपको ड्रेसिंग एरिया भी मिल रहा है, विद मिरर रहने वाला है। uh, नीचे कैबिनेट्स भी आ जाएंगे जहाँ पे आप अपना मेकअप वैनिटी वगैरह सब स्टोर कर सकते हो। सो, ये था हमारा second bedroom. Now here comes our master bedroom with wooden flooring. सबसे पहले साइज़ देखिए रूम का, काफ़ी बड़ा साइज़ है रूम का। बेड लगा हुआ है आपका, उसके बाद भी मेरे पास आप देखिए यहाँ पे कितना स्पेस बच जाता है। उस साइड इतना स्पेस है कि आपका एक चेयर या फिर काउच एडजस्ट हो सकता है। सामने वाली वॉल पे आपका एलईडी पैनल के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस दिया गया है गाइस, लिटरली काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, काफ़ी बड़ी वॉल है, जितना मर्जी पैनल आप बनाना चाहें बड़ा उतना आप बना सकते हैं। यहाँ से आपके बालकनी के लिए एक्सेस चला जाता है। अगेन काफ़ी स्पेशियस आपकी बालकनी रहने वाली है। एंड देन इस साइड आ जाता है आपका वॉकिंग क्लोजेट एंड आपका वॉशरूम, जो आपके बिल्कुल सेपरेट यहाँ पे रहने वाले हैं। तो क्लोजेट्स की बात करेंगे, काफ़ी अच्छा साइज़ है, लेआउट भी काफ़ी अच्छा है, आपका जितना भी स्टफ होगा इजीली आप इनमें स्टोर कर सकते हो। सामने वाली वॉल पे जैसे आप इस डिज़ाइन को भी ऑप्ट कर सकते हैं अपने लिए, यहाँ पे मिरर लगा सकते हैं, अपना ड्रेसिंग टेबल यहाँ पे सेट कर सकते हैं आप, जहाँ पे खुद को पूरा चेकआउट करके, क्योंकि आपका वॉशरूम क्लोजेट सब इधर ही है, तो इधर खुद को पूरा चेकआउट करके फिर बाहर जा सकते हैं। एंड यहाँ आ जाएगा हमारा वॉशरूम। सो वॉशरूम का साइज़ काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे सीट आ जाएगा, देन बेसिन है। अगेन आप देखेंगे कितना बड़ा साइज़ है कि आपका बाथिंग सेक्शन बिल्कुल अलग हो जाता है, बाकी सेक्शन बिल्कुल अलग रह सकता है। For the ventilation and light के लिए आपका विंडो भी प्रोवाइडेड है, एग्जॉस्ट के लिए स्पेस मिल जाएगा आपको। एंड बात करेंगे अगर सारी फिटिंग्स की तो uh, सारी ब्रांडेड फिटिंग्स रहेंगी आपकी सारी वॉशरूम्स में, कॉहलर की फिटिंग्स रहने वाली है। सो, ये था हमारा थर्ड वॉशरूम। सो गाइज इसी के साथ हमारे इस अपार्टमेंट का टूर कंप्लीट होता है, which is a three plus one B H K. काफ़ी अच्छा साइज़ है अपार्टमेंट का, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, डेढ़ सौ गज आपका कारपेट एरिया यहाँ पे रहने वाला है, दो सौ पंद्रह गज का अपार्टमेंट रहेगा और एक सौ पंद्रह सेक्टर मोहाली में लोकेटेड है और नियर में काफ़ी अच्छे स्पेसेस मिल जाते हैं, कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। अगर मैं बात करूँगी सोसाइटी की, टाउनशिप की, तो वो भी आपकी काफ़ी ब्यूटीफुल टाउनशिप है, काफ़ी सारी अम्यूनिटीज़ आपको with the purchase with your flat मिलने वाली है। सो, आपको ये अपार्टमेंट कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा, आप हमें कॉल कर सकते हैं।